हे वेलकम दोस्तों मैं उरोय तोड आप देख रहेां आपका अपने येट्टूँ चैनल पीच्चर विच्चर मैंने आपके लिए एक एसी मुवी खोर्च के लाही है एसी मुवी आपने कभी देखे नहीं होगी तो दोस्तो ये मुवी एक romantic love story है और दोस्तो इस मुवी की कहानी बहुत ही simple और subtle है इसे समझने में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी और इस मुवी का नाम love is enough sir है और sir इसका मुख्य नाम है तो दोस्तो अगर आपने इस channel को अभी तक subscribe लिए किया तो please इस channel को subscribe करें क्योंकि हम आगे भी ऐसे movie के review लाते रहेंगे दोस्तो sir movie एक बहुत बहुत बहुतरिन movie है इसे देखते वक आप एक भी second के लिए बोर नहीं होगे और इस movie को बहुतरिन director और writer रोविनी गेराजी ने लिखा है और direct भी किया है और दोस्तो इस movie को देखते वक आपको लगेगा ही नहीं कि आप कोई movie देख रहे हो आपको ऐसे लगेगा कि आप कोई lieo events देख रहे हो इतने अच्छी तरीकी से इस movie को direct किया है रोविनी गेराजी ने और इस movie में मुख्य भूमिका में तीलो तमा शोमे और विवेक गोंबेर जैसे बहतरिंग कलाकुर ने काम किया है और इस movie का plus point इस movie के actor और उनके द्वारा की गई acting है जो इतने बहतर कि आप उनसे प्यार करने से नहीं रोग पाओगे इतने अच्छी तरीके से acting किये दोनों में भी और इस movie में दिखाये गए बहुत सारे से सीनेजी से देखकर आप बस उस movie का एक हिस्सा बन जाते हो और उस केदारों को जीने लगते हो इतना सुन्दर बनाया इस movie को और इस movie में में हमारे society के बारे में दिखाया है कि एक बड़े घर का लड़का बस उनके लेवल की लड़की से ही प्यार कर सकता है अगर उसने ये line क्रोस करके किसी गरिब निचले लड़की से प्यार किया तो society उसके ओर के नजर से देखती है ये इस movie में दिखाने की कोशिश किये अभी हम बात करते है इस movie के story और direction के बारे में दूस्टर, story बहुत ही simple है पर इसे दिखाने का जो तरीका है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है कि ये बड़े घर का लड़का है जिसे पने नोकरानी से प्यार हो जाता है तो उसके बात क्या जो नोकरानी है वो किस नजर से देखती है अपने मालिक को उसके मन में उसके लिए प्यार है या नहीं इसे बहुत सारे सवाल हमें इस movie को देखते वक आते है और story में मेन हमें society इन दोनों को किस नजर से देखती है ये दिखाने के कोशिश कीए तो इस movie में दोनों भी अपनी line cross करके एक दुसरे से प्यार करने लग जाते और इनका प्यार हमारी society से जीब पाएगा या नहीं इसके लिए आपको इस movie को देखना होगा तो प्रीस इस movie को ज़रूर देखना अगर आपने इस movie देखे तो मुझे नीचे comments करके बताएगे कि आपको इस movie कीसे लगी अगर आपने इस movie को नहीं देखा तो पढ़े जाकर इस movie को देख लो तो दोस्तो हम मिलते आपने next video में एक नहीं movie के साथ तब तक के लिए good bye